Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech programming channel. Guys मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जावास्क्रिप्ट के दो और एट्रीब्यूट्स, दो और फंक्शंस के बारे में। तो जो सबसे पहला है वो है getAttribute और फिर दूसरा है setAttribute. तो गाइस getAttribute और setAttribute क्या वर्क करते हैं उससे पहले आपको ये समझना होगा कि एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं। तो गाइस आपने एचटीएमएल की जब भी कोडिंग की होगी तब आपने देखा होगा कि आप एचटीएमएल का एक एलिमेंट बनाते हो फिर उसमें क्लास लगाते हो, तो आप क्लास नाम का एक एट्रीब्यूट लिखते हो, देन उसमें उस क्लास का नाम लिखते हो जिसको वो आ, क्लास को टारगेट करवाना है, जिस क्लास को टारगेट कराना वो। सपोज आप आईडी लगाते हो तो आईडी के केस में आप क्या करते हो, आईडी के केस में भी आप आईडी नाम का एक एट्रीब्यूट लिखते हो फिर एक आईडी लगाते हो। सपोज आपने कोई इवेंट लगाया जावास्क्रिप्ट का ऑन क्लिक, ये क्या एक एट्रीब्यूट है और उसके अंदर उस एट्रीब्यूट की वैल्यू। तो ऐसे एट्रीब्यूट और वैल्यू का पेयर होता है हमारे एलिमेंट्स के अंदर। तो getAttribute का मतलब उस एट्रीब्यूट की वैल्यू लेना और setAttribute मतलब उस एट्रीब्यूट में वैल्यू पुट करना। तो मैं अभी आपको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके दिखाता हूँ। एक नई फाइल बनाएंगे हम लोग और इस नई फाइल में समझेंगे इसको। तो यहाँ से एक न्यू फाइल क्रिएट कर देता हूँ। सो गाइस ये मेरी एक एचटीएमएल की फाइल हो गई और इस एचटीएमएल की फाइल के अंदर मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर एक डिव बनाऊंगा और इस डिव के अंदर यहाँ कुछ कंटेंट लिख देता हूँ। तो सपोज मैंने लिख दिया हेलो एवरीवन, तो ये एक मेरा कंटेंट हो गया। अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर इसके अंदर लगानी है एक आईडी और उस आईडी का नाम मैं सपोज रख देता हूँ टेस्ट। फिर मैं यहाँ ऊपर स्टाइल शीट लगाऊंगा तो इधर हो जाएगी स्टाइल, और स्टाइल के अंदर क्या करना है हम लोगों को, इस टेस्ट वाली आईडी को, या आप इसके लिए एक क्लास बना लो, तो क्लास में बनाता हूँ। तो यहाँ से हम लोग एक क्लास रख देते हैं रेड और देन एक क्लास रख देते हैं ब्लू। तो दो क्लासेस बना लेता हूँ मैं, रेड एंड ब्लू। और रेड से क्या करने वाला है हम लोग, रेड से हम लोग लिखेंगे कि जो कलर है वो क्या होगा, टेक्स्ट का रेड होगा, तो कलर रेड, ओके, तो ये हो गया कलर रेड। देन हम लोग यहाँ से करेंगे टेक्स्ट का और एक कलर चेंज करना है, तो सपोज मुझे कलर क्या रखना है, ब्लू रखना है, तो हो गया कलर ब्लू। इस तरीके से हम लोगों का ये वर्क करने वाला है। हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले क्लास एट्रीब्यूट के अंदर वैल्यू डालेंगे रेड। तो अभी आप देख सकते हो ये आईडी एट्रीब्यूट है, इसकी ये वैल्यू है, ये एट्रीब्यूट है, ये इसकी वैल्यू है। तो यहाँ पर से हम लोग एक बटन बनाएंगे, तो एक बटन बना देता हूँ मैं, ये एक बटन होगा और इस बटन पे हमारा सारा काम होगा। तो बटन और इसके ऑन क्लिक पर, ऑन क्लिक पर मैं क्या करूंगा, एक फंक्शन चलाऊंगा। तो एक फंक्शन जो होगा वो सपोज हम लोग टेस्टिंग के लिए बना रहे हैं तो टेस्टिंग नाम का एक फंक्शन बना देता हूँ मैं, टेस्टिंग। और ये टेस्टिंग नाम का फंक्शन कहाँ बनाऊंगा, नीचे जावास्क्रिप्ट के अंदर। तो इधर स्क्रिप्ट लगा देता हूँ और यहाँ से ये फंक्शन बना देंगे। तो गाइज ये तो बात हो गई बेसिक, जो अब तक हमने सारी चीजें सीखी है, सिंपल से एक यूआई बनाना, देन एक क्लिक पर एक फंक्शन कॉल करवाना, ये सारे काम बहुत बेसिक है। इसके अंदर हमको समझना है कि getAttribute और setAttribute कैसे वर्क करेगा। तो इसको नाम भी दे देता हूँ मैं एक क्लिक करके, तो ये हो गया क्लिक करके एक नाम। और अब मुझे क्या करना है, इसके क्लिक पर ये गेट करना है कि यहाँ पर इस डिव के अंदर कौन सी क्लास लगी हुई, कौन सी क्लास लगी हुई। तो कैसे गेट करूंगा, तो यहाँ से जब ये फंक्शन चलेगा तो इस फंक्शन के क्लिक पर मैं सपोज कर रहा हूँ यहाँ पर एक वेरिएबल, वेरिएबल और उसका नाम हो जाएगा क्लास, या क्लास नहीं रख सकते हम लोग क्योंकि क्लास एक रिजर्व वर्ड है, तो सी एल एस रख देता हूँ। सी एल एस रिजर्व वर्ड यानी टोकन है, तो टोकन जो भी होता है वो आप एज अ वेरिएबल्स यूज नहीं कर सकते। तो ये हो गया मेरा सी एल एस नाम का एक वेरिएबल, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, उसको टारगेट करूंगा। तो डॉक्यूमेंट और document dot get element by I D, किसको टारगेट कराऊंगा, इसको टारगेट कराऊंगा। और कैसे टारगेट कराऊंगा, यहाँ से document dot get element by I D और टेस्ट। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इस टेस्ट वाले को टारगेट कर रहे हैं, किससे, डॉक्यूमेंट से और dot get element by ID से। और इसमें हम लोग लगा देंगे डॉट GetAttribute. तो एट्रीब्यूट करके, GetAttribute करके एक फंक्शन है हमारा, और ये GetAttribute फंक्शन क्या करता है, उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का एट्रीब्यूट गेट करता है। कौन सा एट्रीब्यूट गेट करना है ये भी आपको बताना होगा। तो वापस मैं आपको समझा देता हूँ। डॉक्यूमेंट क्या करेगा, इस पूरे डॉक्यूमेंट से गेट एलिमेंट बाय आईडी, इस आईडी को टारगेट किया, इस आईडी का ऑब्जेक्ट बनाया और उसके अंदर मैंने चलाया GetAttribute नाम का फंक्शन। तो ये GetAttribute क्या करेगा, इसका एट्रीब्यूट लाएगा, बट आपको बताना भी पड़ेगा कौन सा एट्रीब्यूट। तो यहाँ पर मैंने लगा दिया क्लास वाला एट्रीब्यूट लेके आना है, और क्लास वाला एट्रीब्यूट लेके आएगा। और हम लोग क्या करेंगे, इस क्लास वाले एट्रीब्यूट को यहाँ पर लास्ट में एक और डिव बना देते हैं, इसके अंदर डाल देंगे, या मैं एच वन टैग बना देता हूँ, इसके अंदर डाल दूंगा। तो इसको भी मैं एक नाम दे देता हूँ आर ई एस करके, ये इसकी आईडी हो गई आर ई एस, और यहाँ पर लगा देता हूँ मैं document dot get element by I D, जिस तरह हम लोग आईडी को आईडी से टारगेट करते हैं। और कौन सी आईडी टारगेट करनी है, आर ई एस वाली आईडी। और उसके इनर टेक्स्ट के अंदर क्या करना है, इनर टेक्स्ट के अंदर मुझे ये जो सी एल एस मैंने उठाया था वो डलवाना है। तो इससे क्या होगा, आप देखोगे अभी कि ये जो क्लास है वो कहाँ से आएगी, document dot get element by ID से, यानी इस पर्टिकुलर एलिमेंट की क्लास मिल जाएगी हमको। और जैसे ही हमको क्लास मिल जाती है, हम उस क्लास को इस वेरिएबल में डालकर क्या करेंगे, इस एच वन टैग के इनर टेक्स्ट के अंदर डलवा देंगे। तो एक बार देखते हैं कैसे वर्क कर रहा है। तो ओपन किया ब्राउजर में, क्लिक किया और आप देख सकते हो क्या आ रहा है, रेड। कैसे वर्क किया, इस पे जो अभी करंट क्लास लगी हुई है वो मैंने गेट कर ली। अब समझते हैं सेट कैसे वर्क करता है। तो गेट जैसे वर्क कर रहा है उसके अपोजिट सेट वर्क करवाना है। तो आपने यहाँ से गेट देख लिया, ओके। अब मैं इसी को यूज करूंगा इसका कलर चेंज करवाने के लिए। ये जो बटन आप, ये जो टेक्स्ट देख रहे हो, इसका कलर चेंज करवाने के लिए। तो कैसे चेंज करवाना है, इसको कमेंट कर देता हूं। हम लोग क्या करेंगे, यहाँ लगाएंगे इफ, और इफ में हम लोग करेंगे कि अगर जो सी एल एस है वो इक्वल्स टू इक्वल्स टू क्या हो, सी एल एस जो है वो रेड आए, यानी जो कलर है वो अभी क्या, या जो क्लास लगी हुई है वो क्या रेड हो, तब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक टास्क परफॉर्म करवाएंगे। और मैं क्या कर लूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि मुझे इसको बार बार यूज करना होगा, तो इस टेस्ट वाले को मैं एक ही बार ऊपर एक ग्लोबल वेरिएबल बना दूंगा। तो टेस्ट नाम का एक ग्लोबल वेरिएबल बना दिया। इससे क्या होता है ना कि आपको ये ऑब्जेक्ट बार बार क्रिएट नहीं करना पड़ता। तो ये एक अच्छी प्रोग्रामिंग टेक्निक है कि आपको जो चीज बार बार यूज करनी पड़ेगी, जो इसका ऑब्जेक्ट बार बार बनाना पड़ेगा, उसका एक बार ऑब्जेक्ट बनाकर उसका वेरिएबल बार बार यूज कर लो। तो ये मैंने टेस्ट और फिर टेस्ट डॉट GetAttribute, तो ये GetAttribute कर देगा। तो हमको यहाँ तक पता चल गया। तो अब मैं यहाँ से चेंज करवाऊंगा। तो अब मैं आपको समझाऊंगा कि setAttribute कैसे वर्क करता है। तो मेरा क्या फंडा है, मेरा फंडा ये है कि जैसे ही इस रेड, इस पे क्लिक हो, जो कलर अभी रेड है वो ब्लू हो जाए। क्या हो जाए, कलर रेड से ब्लू हो जाए। तो हमने चेक किया कि क्या कलर रेड है, हाँ कलर रेड है। तो हम लोग क्या करेंगे, test dot set attribute use करेंगे। क्या यूज करेंगे, setAttribute. तो setAttribute भी एक मेथड है, इसके अंदर आपको दो चीजें पास करनी होती है। setAttribute setAttribute के अंदर कॉमा सेपरेटेड दो चीजें पास करनी होती है। सबसे पहला, आप क्या चेंज करवाना चाहते हो, कौन से एट्रीब्यूट को सेट करना चाहते हो। गेट करना मतलब कौन से एट्रीब्यूट को गेट करना, तो ये वैल्यू गेट कर ली। किसको सेट करना है, तो ये वैल्यू, ये हो गया क्या एट्रीब्यूट, और फिर उसमें क्या वैल्यू डालनी है, तो उसमें वैल्यू डालनी है ब्लू। तो ये ब्लू नाम की आपकी पहले से क्लास बनी हुई होनी चाहिए, तो जो हमने बना रखी थी। तो इससे क्या होगा, अगर रेड कलर का होता है तो वो क्या हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा। तो देखते हैं एक बार, रिफ्रेश, क्लिक, और आप देख सकते हो ब्लू हो गया। अब वापस क्लिक पर रेड भी करवाना है, तो वापस एक बार वर्किंग समझाता हूं मैं स्टार्टिंग से आपको, पहले इसको समझा देता हूं। क्लिक करते ही ब्लू हो रहा है, ठीक है। अब इसकी वर्किंग प्रोग्रामेटिकली समझिए आप। सबसे पहले हमारे पास एक डिव है, उस डिव की आईडी से हमने क्या किया, उसका एक ऑब्जेक्ट बना लिया, ओके। देन इसके क्लिक पर, इस बटन के क्लिक पर टेस्टिंग वाला फंक्शन चला। टेस्टिंग वाला फंक्शन क्या करता है, इस टेस्ट नाम का जो ऑब्जेक्ट बना हुआ है उस ऑब्जेक्ट में से GetAttribute, क्लास का एट्रीब्यूट गेट करता है, और कौन सी क्लास आ जाती है, CLS। तो ये वाली क्लास की जो भी वैल्यू है वो इधर आ जाएगी। GetAttribute वैल्यू गेट करेगा, किसकी, इस एट्रीब्यूट की। तो वैल्यू आ गई, ठीक है, ये हमारे पास वैल्यू है। तो हमने इसको चेक किया कि क्या वो रेड है, अगर रेड है तो टेस्ट के अंदर setAttribute करवाया। रेड होती है तो हमने क्या सेट करवाया, ब्लू। अगर ब्लू होती है एल्स वाली कंडीशन चलेगी, और ब्लू होती है तो हम लोग क्या सेट करवा देंगे, रेड। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, उसके क्लिक पर, उसके क्लिक पर आप ये चेंज करवा सकते हो कलर। हर बार क्लिक होगा और कलर चेंज होगा। आप देखोगे ब्लू रेड ब्लू रेड हो रहा है, हर बार क्लिक होने पर ब्लू रेड हो रहा है। क्लिक किया, क्या हो गया आपका, रेड, फिर से क्लिक किया ब्लू हो गया। तो इस तरीके से GetAttribute और setAttribute वर्क करते हैं। setAttribute क्या करता है, वैल्यू सेट करता है। GetAttribute क्या करता है, वैल्यू गेट करता है। तो ये दोनों इस तरीके से वर्क करते हैं। सो आई होप गाइज आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि setAttribute और GetAttribute कैसे वर्क करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं setAttribute और GetAttribute की मदद से ये बताने वाला हूं कि आप जब वेबसाइट्स पर, वेब पेजेस पर जाते हो तो शो एंड हाइड पासवर्ड का जो लॉजिक लगा होता है वो किस तरीके से लगा होता है। That's it for this video, thank you so much for watching.